सर डंडे तो मिले ही है, पर बचपन में ऐसा लगता था वो मार है, लेकिन अब जैसे बड़े हुए हैं, थोड़ा अच्छा मतलब खेल रहे हैं, तो फिर ये ऐसा लगता है कि हाँ कि नहीं वो मार नहीं थे, वो अब्बू तराश रहे थे। पहले तो हम दोनों भाई बहुत नसीब वाले हैं कि हम दोनों को इतने अच्छे अब्बू मिले कि मतलब हमारे ऊपर ही पूरा एकदम ध्यान दिए, अपनी सारी नौकरी जो भी उनकी थी उन्होंने छोड़ दिया।
जी,
सर ऐसा था कि मैं बहुत छोटा था उस टाइम पे, तो हाँ मुझे याद है आप आए थे सर एक बार, हाँ गोदी में लेके इंटरव्यू किया था आपने।
याद है आपको मैंने गोद में लेके इंटरव्यू किया था। नमस्कार, मी Subodh Mayure, गोष्ट चॅम्पियनच्या आजच्या नव्या भागात आपलं स्वागत. आणि आजचा आपला चॅम्पियन आहे, त्याची वेगळी ओळख खरं तर करून द्यायची आवश्यकता नाही, पण त्याचं नाव Musheer Khan आहे आणि आपण सध्या मुशीरच्याच या वांद्र्यातील टॅक्सीमॅन कॉलनीतील त्याचं हे जे छोटंसं नेट आहे, इन हाऊस त्यांनी जे नेट केलेलं आहे, त्या नेटमध्ये बसूनच आपण त्याचा इंटरव्ह्यू करतोय. मुशीर, स्वागत तुझं आहे गोष्ट चॅम्पियनची या नव्या भागात.
Thank you sir, thank you so much.
मुशीरचा प्रवास आपल्याला जाणून घ्यायचा आहे. खरं तर मुशीर भारताकडनं अंडर 19 वर्ल्ड कपमध्ये खेळलेला आहे. Mumbai च्या रणजी अजिंक्यपद पटकावणाऱ्या 42वं जे अजिंक्यपद पटकावलं आहे Mumbai नं, त्याची मोलाची कामगिरी होती. मुशीर, या सर्व गोष्टींबद्दल आपल्याला बोलायचं आहे, पण तुझी जर्नी नेमकी कशी सुरू झाली? मला माहिती आहे तू मराठी पण चांगलं बोलतो, हिंदी त्याहून चांगलं बोलतो आणि इंग्लिश पण बोलायला आता तू तयारी केलेली आहे, कारण आता अनेक असे प्रसंग येतील तेव्हा तुला इंग्लिश पण बोलावं लागेल.
हाँ सर, हो सर।
तर ही जर्नी वयाच्या कितव्या वर्षी सुरू झाली? कारण मला आठवतं की आपण तू 4-1 वर्षाचा असताना पण एक इंटरव्ह्यू केलेला आहे, तेव्हा मी ETVत होतो. पण ही जर्नी घरातल्या घरात अब्बूजींनी केव्हा सुरू केली असेल?
सर मतलब जब मैं 3 साल 4 साल की उम्र से था तब से ही अब्बू ने घर में मुझे चालू करा दिया था प्रैक्टिस करना। उसके बाद धीरे धीरे ग्राउंड में लेके जाने लगी अब्बू 4 साल की उम्र में। फिर मतलब पहले छोटे लोग के साथ खेलता था, बाद में धीरे धीरे अब्बू ने मतलब आदत डाल दी है कि बड़े क्रिकेटर लोग के साथ में जो मेरे से एज में बड़े थे उनके साथ भी मुझे खेलने की प्रैक्टिस करने मतलब चालू कर दिए थे। तो मतलब वही से ही बहुत सारी चीज़ सीखने को मिली बचपन में खेल के, तो मतलब इजी लगा बहुत कुछ।
और घर में अब्बू को देख के आपके मन में मनीषा हुई कि Cricket चालू खेलना है, क्रिकेटर बनना है, या सरफू को देख के, सरफराज को देख के, क्या इनिशिएट कहाँ से हुआ था?
एक्चुअली सर ऐसा है कि दोनों मतलब डैड और भाई दोनों खेलते ही थे, तो मतलब ये था कि जब मैं बड़ा हो रहा था धीरे धीरे तो मतलब भाई को देखता था खेलते हुए, और बाद में फिर कभी कभी मतलब अब्बू का कांगाली का मैच होता था संडे संडे, तो वो भी मैं जाता था।
यस।
मतलब बहुत सारी जगह पे मैचेस होते हैं अलग अलग ग्राउंड में, Mumbai में बहुत सारे ग्राउंड है, तो वहाँ पर मैं ट्राई करता था जाके मतलब मैच देखने के लिए अब्बू के साथ दिन दिन भर वहाँ बैठे रहता था।
करेक्ट।
तो पानी लेके जाता था, वहाँ मुझे अलाउड करते थे थोड़ा सा इधर उधर जाने, तो मैं जाता था, बहुत कुछ सीखने मिलता था उधर पे जाके।
हाँ।
पहले छोटा था तो एंजॉय करता था, बाद में जैसे धीरे धीरे बड़ा हो रहा था तो मतलब बाहर बैठ के सीखता था कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। और भाई भी अच्छा कर रहे थे, 439 मारे थे भाई ने स्कूल में, तो भाई का भी माशाल्लाह बहुत अच्छा नाम हुआ था। तो उसके बाद मतलब बहुत कुछ मोटिवेशन मिला कि सब खेल रहे हैं तो मैं भी खेलूँ।
बट आप एक प्रॉपर ऑलराउंडर हो, बैटिंग भी टॉप ऑर्डर करते हो, वन डाउन करते हो, ओपन करते हो, लेफ्ट आर्म स्पिन भी बहुत अच्छे डालते हो। लेकिन जब हम आज़ाद मैदान पे मिले थे 4 4.5 साल के तब आप हो गए शायद, तब आप लेफ्ट आर्म स्पिन बॉलिंग ज़्यादा डाल रहे थे और शायद बैटिंग में उतना इंटरेस्ट नहीं था जब।
सर ऐसा था कि मैं बहुत छोटा था उस टाइम पे, तो हाँ मुझे याद है आप आए थे सर एक बार, हाँ गोदी में लेके इंटरव्यू किया था आपने।
याद है आपको मैंने गोद में लेके इंटरव्यू किया था। <laughs>
तो वहाँ पर मतलब ये था कि मैं छोटा था ना सर, तो बॉलिंग मतलब ये था कि हाँ मतलब बॉलिंग अच्छी डालता था, बॉलिंग ज़्यादा मेहनत करता था, बैटिंग भी करता था, बट उस टाइम पे मेरे पास ताकत नहीं थी तो उतने शॉट्स जाते नहीं थे।
अच्छा, और शायद 18 या 20 यार्ड से आप बॉल कर रहे थे।
हाँ बॉल डालता था, तो मतलब उतना बैटिंग जब मैं करता था तो ताकत नहीं थी उतना, तो मार नहीं पाता था।
हाँ।
मतलब ये था कि मैं खेलता ज़्यादा था, विकेट पे ज़्यादा स्टे करता था, कांगा लीग भी खेलता था, तो उसमें जब अब्बू ने शुरुआत में खिलाया तो मेरा काम यही रहता था कि मुझे सिर्फ 100 बॉल खेलना है या फिर मैच ड्रॉ करना होता था, हाँ विकेट पे रहना है।
ज़्यादा से ज़्यादा विकेट पर रहना।
तो उस टाइम पे मैं रन बनाने जाता भी नहीं था और उस टाइम मेरे पास ताकत भी नहीं थी कि मैं मारूँ कि मेरे रन दिखे, तो मतलब मोस्टली 100 बॉल खेलता था, उसके अंदर 20 रन 10 रन ऐसे ही रहते थे, तो उतना नाम नहीं होता था। फिर धीरे धीरे इसे थोड़ा मैच खेल खेल के एक्सपीरियंस आया थोड़ा सा, उसके बाद धीरे धीरे शॉट्स के ऊपर प्रैक्टिस कराए, अब्बू ने बहुत सारे शॉट्स खिलाए मुझे, तो उसके बाद सब कुछ ईजी हो गया, मतलब आने लगा सब कुछ।
आप लकी हो कि आपके घर में डैड तो Cricket का उनको थॉरो नॉलेज है, खुद कोच भी है, और आपको डैड भी घर से ऐसे मिले जो Cricket के लिए फुल होल हार्टेडली आपको सपोर्ट किया और बीइंग अ कोच उन्होंने गाइडेंस भी किया। तो ये कितना इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपके लाइफ में अभी तक की जर्नी में कि ये जो चाहिए एक क्रिकेटर के लिए कि आइडियल कोच चाहिए जो बता सके, पॉइंट आउट कर सके मिस्टेक, उसको ओवरकम कैसा किया जाए, किस स्पेसिफिक शॉट्स पे वर्क किया जाए, ये सब आपको घर में मिल रहा था।
सर सबसे पहले तो हम दोनों भाई बहुत नसीब वाले हैं कि हम दोनों को इतने अच्छे अब्बू मिले कि मतलब हमारे ऊपर ही पूरा एकदम ध्यान दिए, अपनी सारी नौकरी जो भी उनकी थी उन्होंने छोड़ दिया, सब सुबह या शाम तक हम लोग के पीछे लगे रहे।
जी
तो मतलब ये एक चीज़ है कि उन्होंने बहुत सारा मतलब हमारे ऊपर सेक्रीफाइस किया हुआ है अपनी लाइफ में, और वो बोलते भी यही चीज़ है कि जो उनसे गलती हो गई 25 साल के 26 साल के करियर में, वो उन्होंने साइड में हटा के हम भाई को रास्ता दिखाया, जो भाई से गलती हो गई वो हटा के अब मुझे दिखा रहे हैं।
जी। करेक्ट।
तो मतलब बहुत कुछ सीखने को मिलता है सर। तो मतलब अच्छी बात है, घर के अंदर ही सब कुछ है, Cricket कोच भी है, अब्बू डैड भी है, तो बहुत कुछ सही है मेरे लिए।
बट आपके कोच के बारे में, अब्बू के बारे में हमने सुना है कि बहुत हार्ड टास्क मास्टर है, तो कभी डंडे भी मिले, कभी डांट भी मिली है?
सर डंडे तो मिले ही है, पर बचपन में ऐसा लगता था वो मार है, लेकिन अब जैसे बड़े हुए हैं थोड़ा अच्छा मतलब खेल रहे हैं, तो फिर ये ऐसा लगता है कि हाँ कि नहीं वो मार नहीं थे, वो अब्बू तराश रहे थे हम लोग।
उसके रिजल्ट्स अभी दिख रहे हैं जो मेहनत की है आपने।
जी जी बराबर जी, वो एक तरीके से प्यार ही था हम लोग के लिए।
एग्जैक्टली। कितने घंटे आप डेली बचपन से प्रैक्टिस कर रहे हो? यानी आज तो हम सुन रहे हैं कि 5-5 जो मैच के जो आवर्स रहते हैं, पूरा दिन का ड्यूरेशन रहता है 5 आवर्स 3 सेशंस, वो आदत आपने बचपन से ही डाली है, 5-5 घंटे तब से ही प्रैक्टिस करते थे, नॉकिंग करते थे?
सर ये था कि सुबह हम लोग एक बार घर से निकल जाते थे, तो मतलब हम लोग 5:30 5 बजे उठ के 5:30 और 6 o'clock हम लोग निकल जाते थे।
हम्म
सुबह सुबह रास्ता खाली रहता था, आधा घंटा जहाँ से 6:30 प्रैक्टिस चालू करते थे हम लोग आज़ाद मैदान पे।
हम्म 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 हम्म
10 बजे तक प्रैक्टिस होता था हमारा।
हम्म
उसके बाद 11 बजे से लेके 10:30 11 से लेके हमारा मैच चालू होता था वहाँ पर नाश्ता वाश्ता करके। फिर शाम को हमारा मैच ख़त्म होता था 4 बजे। फिर 4 बजे के बाद नेट लगता था 5, 4:30 5 बजे से प्रैक्टिस चालू, फिर 6:30 7 बजे तक प्रैक्टिस होता था।
हम्म।
और ये मतलब ये पूरा ही डेली रूटीन था, मतलब दोनों भाई और मैं, मतलब जब से छोटा था मैं तब से ये सब हमारा चलते हुए आ रहा है।
Correct correct. यस, मुझे याद है बारिश में भी मैंने एक दो बार देखा था आपको कि बारिश में भी वो कीचड़ में आप प्रैक्टिस कर रहे थे, फील्डिंग प्रैक्टिस कर रहे थे।
तो हाँ ये था कि उस टाइम पे सर उतना मतलब हाँ हाँ, मतलब बारिश में भी हम लोग जाते थे क्योंकि हम लोग के पास ऑप्शन नहीं थे ना उतने।
यानी धूप हो बारिश हो कभी आपने मिस नहीं किया। हम्म
विकेट ये घर पे थी, मतलब ये मिट्टी चाहिए रहता था हम लोग को प्रैक्टिस करने, बारिश में उतना अच्छा मिट्टी नहीं मिलता था कहीं पर।
सिमिलर। या
अभी तो आजकल बहुत सारी फैसिलिटी हो गई, उस टाइम पे नहीं था जब मैं छोटा था।
जी।
तो अभी तो बहुत सारे इंडोर खुल गए इधर उधर, लेकिन अब आज़ाद मैदान बेस्ट रहता था, वहाँ हम लोग आउटफील्ड पे ही रोल करके प्रैक्टिस करते थे।
या
और बारिश हो गई तो फिर मतलब ये थे ग्राउंड छोड़ते नहीं थे हम लोग, वहीं पर डाइविंग कैचेस कीचड़ में। तो वो सब चीज़ भी बहुत कुछ सीखने को मिला है कि, और बहुत इंजॉय करते थे हम लोग वो सब चीज़ को, मतलब खुशी खुशी करते थे, मज़ा आती थी, सब लोग एक साथ रहते थे, अब्बू भाई।
बट आप या आपने बहुत एक इम्पोर्टेंट वर्ड यूज़ किया कि एंजॉय करते थे। I think वो एंजॉय करते थे इसीलिए रिजल्ट भी वैसे मिलते थे। लेकिन ये स्टेमिना कहाँ से लाते थे दिन भर उस उम्र में, जब आपकी एज बहुत कम थी, उस उम्र में दिन भर ग्राउंड पे रहने के लिए जो स्टेमिना चाहिए था वो कहाँ से लाते थे आप? वो फिटनेस कहाँ से लाते थे?
सर ऐसी बात है कि दो चीज़ है, एक तो मतलब अब्बू ने पूरा रूटीन बना दिया था हम लोग का, डेली रूटीन, मतलब सुबह शाम तक ग्राउंड पे रहना है।
हम्म हम्म हम्म।
तो अब हम लोग कभी, दूसरी चीज़ है कि हम लोग कभी घर पे रहते हैं तो हम लोग को ऐसा अलग फील होता है कि हाँ हम लोग क्या कर रहे हैं, हाँ कुछ ऐसा लगता था खाली है आज कहीं गए नहीं शायद।
कुछ तो भी मिस किया आज। <laughs> हम्म।
तो मतलब कभी ऐसे छुट्टी भी होती थी ना, संडे हो गया या मंडे जो भी, तो ऐसा लगता था कि क्या घर में बैठे बैठे।
हाँ। हम्म।
तो ये था कि सुबह अब आदत रहती है सुबह शाम तक, ऐसा लगता था कि ये हमारा घर जो है वो होटल है कि रात में आए सोए और दिन भर वो घर में ही नहीं, ऐसा लगता था सुबह शाम तक वहीं रहो, खाना पीना जो भी है सब कुछ वहीं पर।
हाँ। हम्म हम्म। अरे जो भी करना है ग्राउंड पे ही करना है, तो वहीं पे ज्यादा समय बिताओ।
हाँ जी सर, वहीं पर।
<laughs>
तो वही सर एंजॉय बहुत करते थे वहाँ पर हम लोग, खेलते खेलते सीखते थे। और थकने की बात है ये कि मतलब हम लोग सुबह शाम तक, एक महीने के अंदर हम लोग समझो 25 मैच तो हो ही जाती थी सर हमारी सुबह शाम तक।
हम्म। अच्छा, लेकिन ये फिटनेस के लिए कुछ अलग से किया आपने?
हाँ
जैसा आप कल्चर है कि जिम में जाते हैं लोग या कुछ अलग वर्कआउट करते हैं, उसके लिए क्या किया आपने? क्योंकि ये जो शोल्डर्स है, ये जो एल्बो है जिसमें पावर चाहिए, तो ये कहाँ से आए?
ये सर कि मैं जब वहाँ छोटा था तो सर अब्बू ही मुझे कराते थे, फिटनेस हो गया जो भी, रनिंग हो गई, पुशअप्स हो गए, मतलब उतना छोटा था ज़्यादा जिम विम तो अब्बू करा नहीं सकते थे, तो ग्राउंड पे रह रह के खेल खेल के सब थोड़ा सा स्टेमिना, जो ग्राउंड फिटनेस है वो हम लोग का बहुत अच्छा है मुझे, हाँ मैच फिटनेस बोलते हैं, तो वो हम लोग के लिए बहुत ही अच्छा।
हम्म हम्म हम्म। मैच फिटनेस जिसको बोलते हैं हम, या।
हम लोग जिम में मतलब उतना रहते नहीं, पर अभी जब से मेरा NCA camp लगा है और MCA में भी हमारे दोनों जगह पे भी अभी ये जो रूटीन बना है, तो इसकी वजह से थोड़ा थोड़ा जिम अभी हमने चालू किया है, करते भी हैं।
हम्म हम्म हम्म। करेक्ट।
ये NCA में होते हैं तो वहाँ पर अलग शेड्यूल होता है, यहाँ पर भी अलग शेड्यूल होता है, जो भी हमको प्रोग्राम दिया जाता है तो हम लोग करते हैं।
हम्म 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 हम्म।
अंडर 14 16 से जब मैं MCA में जाने लगा, फिर 16 के बाद से NCA जाने लगा, तो दोनों जगह पे हम लोग को जिम ये सब थोड़ा फिटनेस के चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देने मिलता है, तो वहाँ पर भी मैं थोड़ा सा और मजबूत हुआ।
करेक्ट। मुशीर, इसी नेट पे हमने जब लास्ट टाइम मिले थे तब शायद आपने कांगाली का रिकॉर्ड किया था अब्बू के साथ, सरफराज के साथ, और सब तीनों भाई आप साथ में खेले थे और अब्बू भी खेले थे। क्या उम्र होगी जब, और वो एक्सपीरियंस कैसा था कि कांगाली अपने डैड के साथ हम खेल रहे हैं जिसके साथ आपने Cricket खेलना सीखा है,
हम लोग तो सर ये ट्राई करते हैं, मतलब मैं तो ये हाँ तीनों भाई खेले थे हम और अब्बू भी।
और शायद वो रिकॉर्ड भी बन गया था। हाँ हाँ।
तो मैं वो तो सर मैं बड़ा हो गया था, मेरे को ऐसा लग रहा है कि 14 साल 15 साल का था मैं तब, हाँ तब की बात है।
अच्छा, जब की बात है। ओके ओके।
तो वो हमारा माटुंगा पे मैच था, वहाँ पर हमने खेला था।
हाँ, माटुंगा, यस।
ये था कि अब जब से हम लोग बचपन से हम लोग खेल रहे हैं अब्बू के साथ, तो ये ट्राई करते थे, सीखने की कोशिश करते थे कि गीली विकेट पे कैसे बैटिंग करते हैं।
हम्म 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 हम्म।
और अब्बू को बहुत एक्सपीरियंस है, अब्बू ने ए डिवीज़न में बेस्ट बैट्समैन का प्राइज़ भी लिया है, अब्बू ने बहुत सारी सेंचुरी भी मारे।
जी, यस यस यस।
कांगा लीग में सेंचुरी मारना बहुत डिफिकल्ट होता है, और अब्बू के टाइम हाँ अब बहुत मतलब इतना डिफिकल्ट होता है, इतनी गीली विकेट होती है, बड़ी बड़ी घास होती है आउटफील्ड पे, तो सीखते थे हम लोग कि कैसे मतलब रन बनाना है वहाँ पर खड़े होके, कैसे गीली विकेट पे खेल के निकालना है, कैसे सरवाइव करना है वहाँ पर, सब चीज़।
हमारे अगेंस्ट भी मारा था। <laughs> हाँ, हम्म हम्म हम्म। लेकिन मैं जो शायद बात कर रहा था उससे पहले होंगी जब आप बचपन छोटे थे और युवराज सिंह को आपने आउट किया था, तो वो रिकॉल करेंगे वो मोमेंट क्या था? शायद मोहाली में गए थे या दिल्ली के?
नहीं, दिल्ली में थे सर हम लोग, और वहाँ पर हमारी शाम की ट्रेन थी, तो अब्बू को किसी का फ़ोन आया था कि ऐसा ऐसा है कि युवराज सिंह सर की एकेडमी है।
हम्म। तो फर्स्ट टाइम शायद किसी बड़े प्लेयर को आप बॉलिंग डाल रहे होंगे जब, कि उससे पहले डाला था किसी इंडिया प्लेयर को?
हाँ जी, नहीं नहीं नहीं, भाई को ही डाला था, उसके बाद फिर युवराज सिंह सर को डाला।
नहीं। हाँ हाँ हाँ
फिर जैसी था तो सर से मिलाने की, यूवी सर से मिलाने के लिए बात कर रहे थे, तो बोले कि मिला देते हैं, तो हम गए वहाँ पर ग्राउंड पे मिलने के लिए।
हाँ। हम्म।
तो वहाँ पर सर विक्रांत गुप्ता सर थे, तो उन्होंने बोला कि इसको मैच खिला दूँ, अब्बू ने बोले छोटा है।
अच्छा, और फिर ऐसा ही मैच था, प्रैक्टिस मैच था।
हाँ हाँ, उनकी एकेडमी के साथ और प्रेस की एक टीम थी।
Okay okay.
तो विक्रांत सर ने बोला कि आपको मतलब ये मैच खिला दें, अब्बू से परमिशन लिए उन्होंने, क्योंकि मैं छोटा था तो अब नहीं, मैं डर मतलब उस टाइम पे मैंने चालू कर दिया था, कांगा लीग तो खेल ही रहा था उस टाइम।
<laughs> हाँ, हाँ, डर नहीं लग रहा था? अच्छा, हाँ, बड़े प्लेयर के साथ खेल रहे थे।
हाँ, तो उनमें खेला था, 12 ओवर की मैच थी, याद है मुझे अच्छे से।
हाँ।
एक ओवर डाला था, एक विकेट लिया था मैंने।
हम्म।
विक्रांत सर ने बोला था कि अभी दूसरा ओवर जब युवराज सिंह आएंगे तो उनके सामने आपको डलाएंगे हम।
हाँ
तो थोड़ा सा मतलब ये था कि थोड़ा डर लग रहा था, लेकिन फिर भी मैंने डाला और मतलब एक सिक्स एक फोर मारे थे।
हाँ हाँ। पहले बॉल पे सिक्स मारा था कुछ।
हाँ, फिर बाद में लास्ट की 5वीं या छठी बॉल पे मतलब 6 मारने के लिए गए थे, स्टंपिंग आउट हो गया था। मतलब बहुत खुशी हुई थी, बहुत प्राउड फील हुआ था मेरे को कि मतलब इतना बड़ा विकेट मिला। तो युवराज सर बाद में बुलाए थे और बॉल पे ऑटोग्राफ दिए थे, बोले थे that was a awesome ball. तो मैं वो बॉल अभी भी रखा है, लेकिन अभी घूम गया रहेगा शायद, अंदर रूम में ढूंढना पड़ेगा।
अभी फिर से वो मिलेंगे तो वो पूछेंगे वो बॉल कहाँ है, दिखाओ।
नहीं, मैं रखा हूँ, मैंने घर में ही रखा हूँ, वो अभी कहाँ है पता नहीं।
<laughs> हाँ, अच्छा। मुशीर, उसके बाद में आपने Mumbai अंडर 14 का डेब्यू किया होगा, तो फर्स्ट मैच Mumbai के लिए याद है, क्योंकि जो Mumbai में प्लेयर रहता है उसका एम रहता है कि Mumbai के लिए खेलना है, और फर्स्ट मैच Mumbai का, फिर रणजी का हो या अंडर 14 का, वो हरदम एक बहुत करीब रहता है अपने, तो आपको याद होगा
फर्स्ट मैच अंडर 14 का सर मैं जब गया था,
गुजरात में या बड़ौदा में कुछ वहाँ पे भी 200 या अच्छा
हाँ वो सौराष्ट्र में हुआ था, वो तो मेरा सेकेंड ईयर था। फर्स्ट ईयर जब मैं गया था तो लास्ट 2 मैच के लिए गया था, तो उसमें हम मतलब 2 मैच, हाँ शायद 2 मैच के लिए गया था।
अच्छा,
तो एक मैच में बाहर बैठा था, एक मैच खेला था, तो उतना अपॉर्चुनिटी नहीं मिली थी। बैटिंग भी नीचे गया था 7-8 नंबर, बॉलिंग में भी 4-5-6 ओवर मिला था।
हाँ,
हमारे सीनियर्स प्लेयर थे तो उन लोगों ने सब खोल दिया था।
करेक्ट करेक्ट, बट वो स्टार्टिंग हुई थी आपकी Mumbai की जर्नी की।
हाँ, फिर सेकेंड ईयर जब मैं फर्स्ट मतलब सेकेंड ईयर जब मैं पहला मैच खेला तो सेकेंड ईयर बहुत अच्छा गया, 2 डबल सेंचुरी थी अंडर 14 में।
हाँ, शायद बड़ौदा के अगेंस्ट किया था।
हाँ नहीं, हाँ, पहला मैच बड़ौदा के सामने 258 मारा था, याद है मुझे।
हाँ, अच्छा,
और फिर सेकंड मैच 74, फिर 40 ऐसा गुजरात के सामने, फिर सौराष्ट्र के सामने 238 कुछ ऐसा किया था। तो वही उसका अच्छा सीज़न गया था वो, 600 रन बनाया था मैंने 4 मैच में। फिर अंडर 16 में भी मतलब अच्छा ही गया सब कुछ, वहाँ पर भी एक डबल सेंचुरी है। 19 में भी 4 साल, चारों साल मेरे को ऐसा लगता है कि बेस्ट गया। पहला साल भी 2 मैच के लिए गया था, जैसे 14 में गया था, एक 60 किया था मैंने सेमीफाइनल में, 2-3 विकेट लिया था। अच्छा ही थी जर्नी मेरी।
उसके बाद में आप Mumbai की रणजी टीम में आए, 19 ऑफकोर्स खेल रहे थे, लेकिन Mumbai का डेब्यू भी हुआ आपका लास्ट ईयर। इस साल के तो 42nd Ranji title की हम बात करेंगे, लेकिन लास्ट ईयर आपका Mumbai रणजी डेब्यू भी हुआ था, तो शायद 3-4 मैचेस खेल रहे थे, तो लास्ट ईयर का एक्सपीरियंस कैसा था, जैसा फर्स्ट टाइम आप रणजी खेल रहे थे Mumbai के लिए?
सर पहला साल जब मैं खेला, डेब्यू किया मैंने बीकेसी पे, तो वो जो शुरुआत की 3 मैच थे, हाँ सौराष्ट्र, हाँ डेब्यू किया था, तो 3 मैच में मेरे को बहुत कुछ सीखने को मिला।
अगेंस्ट सौराष्ट्र? सौराष्ट्र।
शुरुआत में मैं पहला साल ख़राब गया, मतलब ठीक गया ऐसा देखा जाए तो, एक 45 हाईएस्ट था मेरा आसाम के सामने।
यस यस, हाँ हाँ हाँ,
लेकिन मैं ट्राई कर रहा था कि जब मैं बाहर हुआ Ranji Trophy से 23 के लिए गया तो वहाँ पर रन्स किया, लेकिन अब्बू ने मुझे बोला कि ये लेवल अलग है, यहाँ पर मतलब बहुत मेहनत लगती है, हाँ कुछ अलग अपनी टेक्निकल चीज़ों पे भी ध्यान देंगे।
कुछ अलग करना पड़ेगा।
बहुत सारी चीज़ों पे अब्बू ने काम किया, जो मुझे वहाँ पर अब्बू को 3 मैच में दिखा उसका पूरा निचोड़ अब्बू ने निकाला। और अब्बू तो मेरे फैमिली डॉक्टर है, हर एक चीज़ जानते हैं, तो उन्होंने मुझे बहुत सारी चीज़ें बताई, बॉलिंग में क्या करना है, क्या पेशेंस से डालना है, और बैटिंग में भी।
<laughs> आपने बॉलिंग एक्शन भी चेंज किया उसके बाद में कुछ थोड़ा?
जी हाँ, वो सब चीज़ें पे हमने काम किए, बहुत सारे एक्शन चेंज किया, बैटिंग के अंदर बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें थी, बहुत सारी कुछ कुछ चीज़ें थी, क्योंकि कॉन्फिडेंस तो था ही, क्योंकि तभी मैं इतना कर रन, बस टेक्निकल चीज़ थी, उन्होंने मैं उस पर काम किया।
हाँ। करेक्ट करेक्ट, यस।
उसके बाद फिर जब इस साल मैं वापस आया,
इस साल की तो बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं पूछना चाहता हूँ कि आपका जो स्टाइल है, टेक्निक, आप कभी भी बॉलर को सेटल नहीं होने देते हो।
हाँ
कोई भी लेफ्ट आर्म स्पिनर हो, ऑफ स्पिनर हो या पेसर हो, उनको उनकी length line and length disturb करने के लिए आप कभी भी शफल हो जाते हो, फ्रंट फुट जाते हो, फिर कभी स्टेप आउट होके डिफेंस करते हो, तो ये कहाँ से आया?
ये सर मतलब जब मैं विकेट ज़्यादा स्विंग होता है, स्पिनर्स का टर्न होता है तो ही स्टेप आउट होता है पहले चीज़, और दूसरा कि ज़्यादा स्विंग होता है तो स्विंग कट करने के लिए बॉलर सेट ना हो जाए एक टप्पे पे।
हम्म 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 हाँ हाँ
और मैं जगह से भी खेलता हूँ, लेकिन जब सेट हो जाता हूँ तब शुरुआत में भी मैं जगह से खेलता हूँ, जब जैसा विकेट रहता है वैसा बैटिंग करने के लिए ट्राई करता हूँ मैं।
हम्म हम्म हम्म
ये नहीं सोचता हूँ कि अब ये विकेट पे रन बनाने ये बनाने, मैं बस ये ट्राई करता हूँ पूरा 90 ओवर मुझे बैटिंग करना है, मैं कैसे भी करूँ।
बट इसमें थोड़ा रिस्क फैक्टर लगता है कभी कभी कि ऑफकोर्स मेहनत की है।
हाँ नहीं, मैंने सर इसके ऊपर इतनी प्रैक्टिस करी हुई है, हाँ, तो मुझे बहुत कॉन्फिडेंस है, मैं आगे चल के खेलता हूँ मैं।
हाँ, करेक्ट,
हाँ, और अब मैं धीरे धीरे कोशिश करूँगा कि वो तो एक इम्पोर्टेंट चीज़ भी है, उसमें भी मैं खड़े रह के भी खेलना सीखूँ। मैं आता भी है, खड़े रह के भी मैं खेलता हूँ।
ऑफकोर्स,
हाँ, शुरुआत में अभी फाइनल मैच में आप मेरी इनिंग देखेंगे, मैंने फर्स्ट इनिंग में 2-3 बॉल आगे गया, उसके बाद फिर ज़्यादा मैं आगे नहीं जा रहा था।
या हाँ, नहीं वो पॉजिटिव इससे मैं पूछ रहा हूँ कि वो एडवांटेज है आपको, क्योंकि आप बॉलर को सेट नहीं होने देते हो, कि उसकी लाइन लेंथ कभी वो डालता है तो आप डिस्टर्ब कर देते हो उसको।
हाँ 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 जी,
ये माइंड गेम भी रहता है, माइंड गेम भी रहता है।
हाँ, मैं वही ट्राई करता हूँ कि एक जगह 6 बॉल डाले ना बॉलर, हाँ, थोड़ा सा आगे पीछे करे, बॉलर भी थोड़ा मतलब प्लानिंग करेगा ना कि कुछ अलग करने आगे आगे बढ़ रहा है।
हाँ हाँ, करेक्ट करेक्ट, कि अभी क्या करना चाहिए, ये तो डिस्टर्ब कर रहा है मुझे यार।
हाँ
तो ये जो आपने टेक्निकल फ्लॉज ओवरकम की है उस फर्स्ट रणजी फर्स्ट सीजन के बाद में, तो इसके लिए आपने ऑफकोर्स डैड ने, आपके फैमिली डॉक्टर ने उस पर वर्क किया ही होगा, अच्छे मेडिसिन दिए होंगे आपको, लेकिन कितने आप डेली बॉल उसके लिए लेते हो? एक स्पेसिफिक रिवर्स स्वीप खेलना है, रिवर्स स्वीप शॉट की प्रैक्टिस करना है, या रेगुलर स्वीप पे खेलना है, या ऑन ड्राइव ऑफ ड्राइव जो भी हो, या इनोवेटिव कोई शॉट, तो कितना एक हम एज्यूम करेंगे कि 400 बॉल लगते हैं एक शॉट परफेक्ट करने के लिए, या 4 दिन लगते हैं? कैसा था आपका थियरी, कैसा था?
सर, ऐसा है कि सुबह से मतलब शाम तक हो जाते हैं मेरे सर 500-600 बॉल हो जाते हैं।
हाँ, डेली,
तो हाँ, तो ये रहता है कि अब जैसे मैं मैच खेल रहा हूँ, मतलब मैच सिमुलेशन हम लोग ज़्यादा खेलते हैं, मैचेस भी खेलते हैं, मैच सिमुलेशन ज़्यादा खेलते हैं, तो उसमें तीनों टाइप की प्रैक्टिस कराते हैं।
या यस यस यस।
अब सुबह लाल बॉल का प्रैक्टिस कराते हैं 10 बजे से 12 बजे तक, फिर लंच टाइम होता है, लंच टाइम के बाद 2 बजे से लेके 3 बजे तक 1 घंटे तक हम लोग थोड़ा सा वनडे का प्रैक्टिस करते हैं वाइट बॉल से।
अच्छा,
उसके बाद 3 बजे से लेके 4 साढ़े 4 बजे तक T20 का प्रैक्टिस करते हैं, बॉलर को टारगेट देते हैं हम लोग।
शायद ये एक इंडिया में शायद एक ऐसे पहले कोच होंगे जो एक ही दिन में तीनों फॉर्मेट की प्रैक्टिस करके लेते हैं।
हाँ जी सर, तो वो हम तीनों टाइप की प्रैक्टिस एक ही दिन में करते हैं।
<laughs>
और अगर मैं नेट में भी बैटिंग कर रहा हूँ तो नेट के अंदर भी शुरुआत में 2 घंटे का सुबह में नेट होता है, 2 घंटे बाद 9 बजे तक 9:30 बजे तक ख़त्म हो जाता है।
हाँ,
तो कभी।
तो तीनों सेशन के जो डिफरेंट वेदर रहते हैं उसमें खेलने के आपको यूज टू हो जाते हो।
हाँ जी, उसमें जी जी जी, तो सुबह में मतलब स्विंग होता है तो हम लोग लाल बॉल का प्रैक्टिस करते हैं, तो उसमें हमको और डिफ़िकल्ट होता है, तो डिफ़िकल्ट प्रैक्टिस करते हैं।
अर्ली मॉर्निंग मॉइस्चर रहता है, बाद में थोड़ा सा पिच चेंज होता है, शाम का और ये होता है। करेक्ट, यस यस, मूवमेंट, हाँ।
फिर उसके बाद वनडे में थोड़ा सा शॉर्ट्स मतलब टाइमिंग का प्रैक्टिस करते हैं, कौन सा बॉल चूज़ करके मारना है। और T20 में तो आपको हर बॉल ही मारना रहता है, मतलब अच्छा पिक करना पड़ता है, वहाँ पर तो ज़्यादा स्लो निकलते हैं, उसमें बहुत सारी शॉट्स खेलते हैं। और नेट के अंदर जब मैं बैटिंग करता हूँ तो शुरुआत में 1 घंटा जो रहता है, सुबह में ड्यू रहता है, थोड़ा छोड़ता हूँ, जैसे 8:30 बजता है, सूरज निकलता है, थोड़ा धूप आता है विकेट पे, सूखता है विकेट, तो थोड़ा शॉट्स के प्रैक्टिस भी करता हूँ।
ये
जो भी मतलब रिवर्स स्वीप हो गया, स्वीप हो गया, स्कूप हो गया, सामने के जो भी शॉट्स है सबकी प्रैक्टिस करता
तो इतने मेहनत करते हो इसलिए वो परफेक्शन भी आता है।
हूँ।
आपने व्हाइट बॉल का जिक्र किया तो अंडर 19 वर्ल्ड कप आप खेल के आए हो, उसके बारे में थोड़ी बात करेंगे, लेकिन उससे मैं थोड़ा पीछे लेके जाता हूँ। I think 2014 की या 15 की बात होगी, सरफू तब अंडर 19 वर्ल्ड कप खेल रहा था और आप वहाँ पे स्टेडियम में थे, शायद अबू भी थे वहाँ पे, और वो याद आ रहा है अभी?
हाँ, हम लोग दुबई गए थे सर।
दुबई, हाँ,
भाई का एशिया कप चालू था, हाँ एशिया कप था, वहाँ पर हम एशिया कप देखने गए थे दुबई में, मैं और अब्बू।
एशिया कप था, मुझे लगा वर्ल्ड कप था। ओके।
तो बहुत कुछ सीखने को मिला। उस टाइम भी छोटा था, एंजॉय ज़्यादा कर रहा था मैं सीखने को तो।
बट तब मन में बात आई थी कि आज अपना भाई खेल रहा है इधर अंदर, एक दिन मैं भी खेलूंगा।
पर डैडी मुझे बोले थे कि ये ग्राउंड देख ले, अच्छे से पहचान ले ग्राउंड को।
कौन सा था?
ये नहीं शारजा नहीं था, ये आईसीसी का ग्राउंड था।
शारजा,
हाँ हाँ, तो उधर पे हम लोग गए थे, तो उन्होंने अब्बू ने मुझे बोला था कि आज देख यार सरफराज खेल रहा है, देख कैसा विकेट चलता है, कैसे लेवल है, ये लेवल देख ले, ये ग्राउंड देख ले, आगे चल के थोड़े सालों बाद तेरे को भी यहाँ आना, अच्छा खेलेगा।
आईसीसी का, दुबई का।
तो मतलब जी, तो मतलब ये इंजॉय बहुत कर रहा था, वहाँ प्रैक्टिस भी किया था मैंने।
अच्छा,
हाँ, मुझे भरत अरुण सर ने बॉलिंग भी डलवाया था अंडर 19 इंडिया में, मतलब जितने बैट्समैन थे, संजू सैमसन, सरफराज भाई, जितने भी थे सबको डाला था बॉल।
वेरी गुड। हाँ हाँ, ओके। तो 10 साल बाद आपने वर्ल्ड कप में भी वो सपना भी पूरा हो गया, वर्ल्ड कप भी खेल गए।
सपना तो सर अभी इंडिया खेलने हैं, वर्ल्ड कप का तो था ही सर जी, वर्ल्ड कप का तो था ही सर कि वर्ल्ड कप खेलना है।
ऑफ कोर्स अंडर 19 का स्टेप बाय स्टेप हम जाते हैं। हाँ हाँ
भाई खेले, मैं जब वर्ल्ड कप चल रहा था तो घर में बैठा था, मुझे अच्छे से याद है भाई ने मैन ऑफ the match लिए थे पाकिस्तान के सामने, तो मुझे एकदम अलग से मोटिवेशन हो रहा था कि मतलब मुझे भी खेलना है कैसे भी करके वर्ल्ड कप।
हाँ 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 हाँ।
और ये वर्ल्ड कप में जैसे भाई ने नाम कमाया तो मतलब वैसे ही मुझे भी नाम कमाना है, जैसे भाई रन बना रहे वैसे मुझे भी रन बनाना है वर्ल्ड कप में, विकेट ना। और मेरे पास तो 2 डिपार्टमेंट है और मैं उसमें बॉलिंग भी विकेट निकालना चाहता हूँ और रन बनाना चाहता हूँ, और वो अच्छा हुआ मेरा।
तो किया भी आपने, Second highest run getter थे, अराउंड 350-360 रन बनाए।
जी sir. जी हाँ जी सर।
ये आपका जो वर्ल्ड कप का जर्नी था, ये कितना टफ था? साउथ अफ्रीका में आप खेल रहे थे, कितना सेटिस्फाइंग था?
सर पहली बात तो मतलब हमको बहुत अच्छा तरीके से ट्रीट मिला एनसीए की तरफ से सर। हमारे जो भी जी जी, पहली बात तो सर वहाँ पर हमको बहुत कुछ सीखने को मिला।
आपका जो प्रिपरेशन कैम्प हुआ था पहले, क्वाड्रेंगुलर टूर्नामेंट हुआ था शायद।
बहुत बड़े बड़े कोच थे सर, VVS Laxman sir थे, उसके बाद ऋषिकेश कानेटकर सर थे, sairajbahutule sir थे, और हमारे बाकी जो और स्टाफ थे वो बहुत हमारे बहुत केयरिंग थे, जितने भी हमारे सपोर्ट स्टाफ थे।
यस, खुद। yes.
तो हमको उधर पे बहुत कुछ सीखने को मिला सर। हमारा एशिया कप हुआ, एशिया कप से पहले भी हमने क्वाड्रेंगुलर सीरीज़ खेली थी विजयवाड़ा में।
या बाद में एक चैलेंजर खेली थी शायद।
हाँ, चैलेंजर भी खेले थे। विनू मंकड़ तो स्टेट का होता है, उसका चैलेंजर हुआ, चैलेंजर के बाद क्वाड्रेंगुलर हुआ, क्वाड्रेंगुलर के बाद एशिया कप गए।
हाँ हाँ।
एशिया कप के बाद हमको एक महीना पहले ले गया उधर पे वर्ल्ड कप के साउथ अफ्रीका में। एक महीना पहले हमने ट्राई सीरीज़ खेली बांग्लादेश सॉरी अफगानिस्तान और साउथ अफ्रीका के साथ।
साउथ अफ्रीका था उसमें। या।
तो वहाँ का हम लोग का विकेट का जजमेंट मिला, थोड़ा क्लाइमेट का जजमेंट मिला कि कैसा क्या है, और बहुत कुछ सीखने को मिला उससे पहले। उसके बाद जब ये हो गया, जब वर्ल्ड कप में गए तो हमको कुछ डिफ़िकल्ट नहीं लगा।
प्रेशर नहीं था।
हाँ, ये हमको एक एडवांटेज बहुत अच्छा मिला सभी को, जितने भी हमारे प्लेयर्स थे सब हम लोग फ्रीली खेल रहे थे।
या। यस या।
हाँ, अभी तो हमने ट्राई सीरीज़ खेला अभी है, लेकिन हमको जब ऐसा लग रहा था जब हम ट्राई सीरीज़ खेल रहे तब हम लोग को थोड़ा चैलेंजिंग लग रहा था, वर्ल्ड कप में उतना नहीं लग रहा था।
हाँ, यस, क्योंकि वो प्रिपरेशन करके आप गए थे वहाँ पे।
हाँ जी जी
लेकिन जिस सर का आपने नाम लिया, वीवीएस सर आपके साथ में थे, वो कितना बड़ा एडवांटेज था, क्योंकि उनका जो नेचर है कूल काम है, सबको बराबर का हैंडल करते हैं, तो ये कितना बड़ा एडवांटेज था आपके लिए जब, और क्या सीखा उनसे आपने, वो आपका इंटरेक्शन हुआ होगा उनसे?
सर, सर ने तो हमको बहुत सारी चीज़ें सिखाया है, जैसे कि वो मतलब बोलते थे कि प्रेजेंट में रहना चाहिए, प्रोसेस पे ध्यान देना चाहिए, रूटीन्स अपना छोड़ना नहीं चाहिए।
अच्छा।
और मतलब ये है कि उतने बड़े कोच है हमारे साथ और सर ने इतने सालों तक इंडिया के लिए सर्विस दिया है, तो मतलब देख के बहुत प्राउड फील होता है हम लोग को कि सर हम लोग के जब सामने आते हैं तो हाँ, ऐसा लगता है कि अलग ही है, मतलब एकदम अलग, मतलब सर के साथ रह के बहुत मज़ा भी आया हम लोग को, सब लोग ने एंजॉय किया।
करेक्ट करेक्ट। एक वैसा ही कॉन्फिडेंस आ जाता है।
और सर ने मतलब जितने भी हमारे सपोर्ट स्टाफ थे सब, ऋषि सर थे, साई सर थे, उन्होंने हमको फ्री हैंड छोड़ा हुआ था, आपको जो करना है करो, बट मतलब टीम के लिए अच्छा जो अच्छा है वो करो।
या। या एफर्ट पूरा दो करके। या।
हाँ, और ऐसा कुछ ये नहीं था कि ये करना है वो करना है, जो आपको बेस्ट लगे, आपके लिए अच्छा है, टीम के लिए अच्छा है, वो करो।
थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग होगा कि फाइनल में बहुत अच्छा खेल के थोड़ा सा ये हो गया अगेंस्ट साउथ अफ्रीका।
जी सर, थोड़ा थोड़ा डिसअपॉइंटिंग नहीं, मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा था, क्योंकि मुझे जीतना था सर, क्योंकि ये था कि हम सब ये थे, सब प्लेयर जितने भी थे सब लोग का मतलब मूड ऑफ हो गया था हारने के बाद।
या।
ये था कि हमने कोशिश अच्छी की थी सर, सब एक साथ होके खेले, फाइनल मैच भी एक साथ होके खेले, हमने आखिरी दम तक छोड़ा नहीं, बट अनफॉर्चुनेटली कि थोड़ा सा गड़बड़ हो गई, पर क्या कर सकते हैं, एक दिन ख़राब आया, वो फाइनल का दिन था।
हाँ। वो फाइनल का दिन था। आप आपके परफॉर्मेंस से कितने सेटिस्फाइड थे वर्ल्ड कप के में, क्योंकि आपने तो ऑलराउंड परफॉर्मेंस दिया था, अच्छी फील्डिंग की थी,
सर मुझे खुशी हुई पर सेटिस्फाई नहीं हुआ था, मतलब मुझे वर्ल्ड कप जीतना था।
वर्ल्ड कप चाहिए था, जस्ट एक मैच रह गया।
हाँ, वो मेरे लिए इम्पोर्टेंट। अगर मेरा वर्ल्ड कप में रन भी नहीं बनता चलता है, लेकिन मुझे वर्ल्ड कप जीतना था वो। लेकिन अब क्या कर सकते हैं सर।
लेकिन आपने जो वर्ल्ड कप का ट्रॉफी जो मिस हो गया था, उसकी भरपाई आपने Ranji Trophy जीत के उसका ये किया, वो कम किया उसको,
जी सर, वो फिर वो एक मतलब ये हुआ कि मेरे लिए ऐसा फील हुआ कि कवर हो गया कि वर्ल्ड कप के बाद Ranji Trophy में आया मैं, क्वार्टर फाइनल से अपनी जर्नी स्टार्ट हुई थी।
या कवर हो गया। क्वार्टर फाइनल में बड़ौदा के अगेंस्ट मैच था शायद, आपने अंडर 16 में भी उनके अगेंस्ट डबल 100 किया था और ये क्वार्टर फाइनल में भी डबल 100 किया था I think BKC में।
sir Baroda से मेरा बहुत अच्छा रिश्ता है सर।
अच्छा, कुछ अलग नाम है। <laughs>
हाँ, अंडर 14 में भी मैंने फर्स्ट मैच खेला, 258 किया था।
हाँ, अंडर 14, हाँ
अंडर 16 में भी SRT पे 230 कुछ ऐसा किया था।
यस।
उसके बाद अभी 205।
तो जब भी अभी बड़ौदा सामने आएगा वो बोलेंगे 200 गए हमारे।
नहीं सर, ऐसी बात नहीं, मैं आउट भी हुआ, ऐसी बात नहीं, एक आधा बार आउट भी हुआ हूँ।
<laughs>
बट ये है कि
बट वो टर्निंग था आपका जो Ranji Trophy क्वार्टर फाइनल में जो 200 किया था वो टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि वहाँ पे शायद हम थोड़ा सा ये कर रहे थे और 200 के बाद में फिर से गेम में वापस आ गए।
सर पहला दिन जो था वो मेरे लिए थोड़ा सा नर्वस था मैं कि अब मैं कमबैक कर रहा हूँ, ये कॉन्फिडेंस था, मैंने वर्ल्ड कप में रन बनाया, ये सब बनाया और मैं फुल टच में भी था। पर एक Ranji Trophy की बात आती है तो लास्ट ईयर मेरे याद आ रहा था पहला दिन पर, उसके बाद जैसे मैं विकेट पे खड़ा हो गया, जैसे रन बनाना शुरू किया, धीरे धीरे 100 सेंचुरी हुई तो थोड़ा सा रिलैक्स हुआ कि भाई चलो अच्छी शुरुआत हो गई है। फिर मैं सोचा कि नहीं छोड़ना नहीं है, पूरा बड़ा करना है।
छोड़ना नहीं है।
और उस टाइम पे सिचुएशन ऐसी आ गई थी कि हमारे विकेट्स थोड़े चले गए थे, तो ये टीम का डिमांड ये था कि मुझे विकेट पे खड़े रहना चाहिए सुबह शाम तक, तो वही मैंने ट्राई किया और उसका रिवॉर्ड मिला।
करेक्ट करेक्ट। उसके बाद में सेमीफाइनल हमने जीता, बाद में फाइनल भी जीता वानखेड़े में। और फाइनल में ऐसा बहुत कम लोग हैं Mumbai के लिए, Mumbai ने तो 42nd title जीते, अभी 42 टाइटल जीते, लेकिन फाइनल में सेंचुरी करने वाले बहुत कम लोग हैं और उसमें अभी आपका नाम आया। तो ये कितनी बड़ी अचीवमेंट है आपके लिए कि फाइनल में जब चाहिए, जब क्रूशियल सिचुएशन में रन्स करना चाहिए, क्योंकि 224 पे हम ऑल आउट हो गए थे फर्स्ट इनिंग में, ज़्यादा लीड भी नहीं था, 100 का लीड था करेक्ट, लेकिन सेकंड इनिंग में आपने कमबैक किया, स्ट्रांगली कमबैक किया, 100 किया, वो मेमोरी कैसी थी?
जी जी। सर मैं जब बैटिंग कर रहा था तो फर्स्ट इनिंग में आउट हो गया था। सेकंड इनिंग में ये था कि हमको थोड़ा सा हम गर्म पानी में थे कि कभी भी मैच पलट सकता है, Cricket सर कुछ भी होता है, तो ये तब मैंने ट्राई किया और कोच से भी हमारी बात हुई थी और अब्बू से भी बात किया था, तो उन्होंने दोनों ने ही बोला था कि आपका काम है विकेट पे खड़े रहना, आपको कुछ ज़्यादा ट्राई नहीं करना।
Correct correct, yes yes yes,
और मैंने भी फिर थोड़ा पीछे जाके याद किया कि मैंने सौराष्ट्र के सामने, बड़ौदा के सामने कैसे खेला था। मैं ये सोचा कि मैं सिर्फ खड़े रहने को देखूँगा और मुझे बहुत अच्छे पार्टनर भी मिले थे, अज्जुदा थे, अज्जुदा के साथ भी मज़ा आया मुझे, तो हमारा बातचीत करके अच्छा पार्टनरशिप हो रहा था।
करेक्ट.
फिर अय्यर भाई आया, अय्यर भाई के साथ भी अच्छा पार्टनरशिप हुआ। ये ट्राई कर रहा था पूरा खेलने के लिए और उसके बाद जैसे ही मेरा सेंचुरी हो गया, उसके बाद जब मैं आउट होके अंदर आया तो बाद में मुझे पता चला ये सब चीज़, तो मुझे एक तरीके से थोड़ी देर के लिए लगा कि सपना है, पर अच्छा लगा सुन के कि मैंने हाँ कुछ किया।
बहुत बड़ी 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 बात है, क्योंकि उस लिस्ट में जो नाम है सब बड़े नाम है और सब ने लगभग इंडिया खेल चुका है, बहुत बड़े लेवल पे जा चुके हैं।
हाँ जी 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 जी।
ये अपने अज्जूदा का नाम लिया, श्रेयस अय्यर का नाम लिया, तो इनका कंट्रीब्यूशन इस टाइटल विनिंग जर्नी में कितना इंपॉर्टेंट रहा, खासकर अज्जूदा तो कैप्टन थे अजिंक्य रहाणे, वो कैसे देखते हैं?
सर अज्जूदा मतलब बहुत, उनके साथ तो बहुत मज़ा आया, बहुत मतलब ऐसा था कि उनका जो डेडिकेशन
क्या अलग बात है, क्योंकि हमने देखा इंडिया के लिए भी उन्होंने टेस्ट में विक्ट्री दिलाई है और अगेंस्ट जो क्रिटिकल सिचुएशन में उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस निकाला है यंगस्टर्स से, तो कितना अलग था Mumbai के लिए।
ये था कि अज्जूदा मतलब ज़्यादा ऐसा उनमें से कुछ दिखता नहीं है, मतलब कि कुछ एटीट्यूड है ऐसे वैसे, जो भी वो इतने सारे टेस्ट मैचेस खेले उन्होंने, इतने हंड्रेड्स है इंडियन टीम के लिए, तो जब वो Ranji Trophy आते हैं तो बहुत कुछ सीखने को मिला सर।
करेक्ट, यस यस,
उनका डेडिकेशन जो होता है, सुबह ग्राउंड पे जाना पहला, उसका वार्म अप से लेके एक होता है कि हाँ चलो हमने इतना खेल के आए हो, बट जो दिखा नहीं, हाँ जो उनका था सुबह शाम तक वो लगे रहते थे।
या वही कमिटमेंट रहता है 100%।
और फील्डिंग में भी जो इंटेंसिटी अज्जूदा का रहता था, चाहे टीम हम अगर मैच हमारा हमारे से दूर है, हमारे से मैच दूर है या हमारे पास है, Ranji Trophy का आखिरी विकेट गिरने तक अज्जूदा का मतलब ये था कि नहीं अभी भी बचा है, अभी भी कुछ भी हो सकता है।
या कभी भी शोल्डर डाउन नहीं होते उनके। अच्छा, फुल्ली फोकस थे।
हाँ पूरा एकदम वो था कि कैसे भी कुछ भी, हमको जो आखिरी विकेट जब तक नहीं गिरती हम कुछ सोचेंगे नहीं, सिर्फ आखिरी विकेट तक प्रोसेस पे ध्यान देंगे, अपना काम करके साइड में जाए।
मुशीर, ये जब Ranji Trophy चल रहा था, फाइनल चल रहा था, तब हमने सुना है कि मैच तो 9:30 बजे चालू होता है, लेकिन आपकी प्रैक्टिस सुबह 7:30 बजे चालू हो जाती है। आप वानखेड़े के बाजू में जो क्रॉस मैदान वगैरह अलग ग्राउंड है, वहाँ पे जाके भी बैटिंग करते हो, क्योंकि बाद में 9:30 बजे जब स्ट्राइक लेने की नौबत आए तो रेडी टू प्ले हो जाए?
एक्चुअली सर ऐसा है कि सुबह सुबह मतलब मैंने कोच सर से भी परमिशन ली हुई थी।
ऑफ कोर्स या,
हाँ तो उधर से जब मैं सुबह, अब जब ट्राइडेंट में मैच,
बट ये इंटेंसिटी कहाँ से लाते हो, ये इतना एनर्जी कहाँ से लाते
सर आदत है सर, मैं जब सुबह बैटिंग करके जाता हूँ तो पहले बॉल से ही सेट रहता है कि सब पैर वैर हिलता है, अच्छा बॉल दिखता है।
हो? हाँ, शायद आज के जो यंगस्टर्स हैं उनको, उनके लिए सीखने के लिए बहुत बड़ी बात है कि कितने एफर्ट्स लेना चाहिए, तब मुशीर जैसा ही सक्सेस मिलता है।
जी। तो मैं सर सुबह उठता था 5:30 बजे, फिर जब बीकेसी में मैच था तो मैं ये सोफिटल में रुका था बाजू में, तो यहाँ 5:30 बजे उठ के 6 बजे घर आ जाता था।
हाँ,
अब्बू आते थे लेने का भी मैं चल के यहाँ बैटिंग करके फिर डायरेक्ट अब्बू 8 बजे तक छोड़ देते थे ग्राउंड।
यहाँ पे प्रैक्टिस करके। <laughs> Yes yes.
फिर उसके बाद जब मैं वहाँ था ट्राइडेंट में, मरीन ड्राइव में, तो वहाँ से आज़ाद मैदान बाजू में मेरा पहला घर, तो जैसे ही प्रैक्टिस ख़त्म होता था तो सॉरी क्रॉस मैदान पे कर्नाटक पे सुबह बैटिंग करके 6:30 से लेके 7, 7:30 तक करता था।
<laughs> हाँ, या
वहाँ से 10 मिनट होटल लगता है, नहीं अभी तो बस नहीं जाती तो अब्बू मुझे डायरेक्ट ग्राउंड छोड़ देते हैं।
ग्राउंड पे चलते वानखेड़े।
8:20 तक रिपोर्टिंग रहता है तो 8 बजे तक मैं ग्राउंड पहुँच जाता हूँ। तो वही बैटिंग करके आता था तो और डेली रूटीन रहता था।
वो हार्डवर्क का आपको सक्सेस भी मिला है, बाद में अपने 100 भी किया है, रन्स भी किया, और Mumbai को जो लास्ट 8 इयर्स से हम ट्रॉफी नहीं जीत सके थे, Ranji Trophy फाइनल में जाते थे, 2 बार फाइनल में गए बाद में, उसके बाद में 2016 16-17 और बाद में 21 में भी, लेकिन ट्रॉफी नहीं उठा सके जो इस बार हासिल किया।
जी सर। जी
ट्रॉफी हो गई, सब कुछ हो गया, लेकिन मुशीर शायद अभी जो माहौल चल रहा है, IPL चल रहा है, लेकिन IPL में ऑक्शन में नाम आया था लेकिन अनसोल्ड रह गए, यहाँ इसका भी थोड़ा सा ये रहता है।
सर जैसे है कि अब्बू मुझे बोल रहे थे कि मतलब कोई बात नहीं, अगर IPL में नहीं हुआ तो ये है कि हम तैयारी करने का मौका मिला है और अभी भी हम लोग मतलब उम्मीद लगा के बैठे हैं कभी ऐसा फ़ोन कॉल आ सकता है।
करेक्ट है, यस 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 यस,
तो उसके लिए अब्बू ने मुझे बोला है कि अपनी तैयारी हमको छोड़ना नहीं, हमको प्रोसेस पे ध्यान देना, जो भी हम करते हुए आ रहे हैं और हम तीनों टाइप की प्रैक्टिस करते हैं तो हम वो करेंगे, सब कुछ करके रेडी रहेंगे जी।
कभी भी कॉल आ जाए आप रेडी हो। <laughs>
तो सर इस साल नहीं हुआ तो अगले साल के लिए तैयारी कर लेंगे।
नेक्स्ट ईयर हो गया, या
तो मैं ये कि अपनी प्रैक्टिस नहीं छोड़नी है, अपना वहाँ से ध्यान नहीं आना, ये है कि आ जाएगा आज नहीं तो कल सर मिल जाएगा, बट ये कि ज़्यादा इसके बारे में सोचना नहीं है, मतलब ज़्यादा सोचेंगे तो प्रेशर आएगा आदमी को।
बराबर है, या प्रोसेस पे ध्यान देना है या प्रैक्टिस पे ध्यान देना
हाँ, प्रोसेस पे ध्यान देना है, अपना मौका आएगा तो आ जाएगा, पर उम्मीद तो है सर।
है। डेफिनेटली उम्मीद है। और लेकिन मुशीर एक आखिरी सवाल पूछता हूँ कि जो जो टारगेट आपने सेट किए थे, फिर right from the early age हो कि कांगा लीग खेलना है इस उम्र में, या Mumbai के लिए खेलना है, एज ग्रुप में खेलना है, Mumbai रणजी खेलना है, Mumbai इंडिया अंडर 19 खेलना है, वर्ल्ड कप खेलना है, वो सब आपने अचीव किए। सरफू भाई ने टेस्ट कैप भी हासिल कर लिया, आपका टेस्ट कैप का टारगेट क्या है?
सर हर एक का जैसे हर एक का सपना रहता है कि इंडिया के लिए खेलना है, बट मेरा ऐसा है कि सर मैं बैक ऑफ the mind रखा हूँ कि हाँ इंडिया खेलना है मुझे, और सभी को इंडिया खेलना रहता है। बट ये है कि मैं अपने प्रोसेस पे ध्यान देता हूँ सर, जितना आगे के बारे में भाई भी और मैंने भी दोनों भी हम लोग यही करते हैं कि आगे और पीछे के बारे में उतना नहीं सोचते, क्योंकि भाई भी इतने सालों से Ranji Trophy में रन बना रहे थे।
जी
भाई अब्बू जैसा हमको बोलते हैं कि आप Ranji Trophy खेलोगे तो भी आपको सेंचुरी बनानी है, आप इंडिया के लिए खेलोगे तो भी सेंचुरी। तो आपको प्रोसेस पे ध्यान देना है, प्रेजेंट में रहना है, ज़्यादा पास्ट के बारे में और आगे के बारे में, फ्यूचर के बारे में सोचना।
सरफू भाई का आपने इंडिया अंडर 19 डेब्यू देखा था एशिया कप के लिए, आप स्टेडियम में थे, तब की मेमोरीज यादें अभी भी ताज़ा है। टेस्ट डेब्यू आपने देखा होगा, शायद ग्राउंड पे थे कि नहीं मुझे पता नहीं।
नहीं, मैं ग्राउंड पे नहीं था, अब्बू और भाभी थे।
हाँ, Mumbai का सीजन चल रहा था, अब्बू गए थे वहाँ पे अहमदाबाद में, राजकोट में I think, तब वो आपने देखा होगा कि test cap Anil Kumble sir ने शायद दिया था, तब नेचुरली कि आपके आंखों पे भी पानी आया होगा।
Rajkot, हाँ। सर ये था कि बहुत इमोशनल मोमेंट था, इतने समय से वेट चल रहा था कि अब आएगा अब आएगा नाम। ये था कि थोड़ा सा इमोशनल मोमेंट था बहुत ज़्यादा सबके लिए, सबके आंखों में सर खुशी के आंसू थे। बट ये है कि अच्छा लगा सर टेस्ट कैप देख के, भाई का बहुत प्राउड फील हुआ। मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि भाई टेस्ट कैप मिल गया, और अब्बू को देखा तो, अब्बू को रोते हुए देखा तो मेरे भी आंसू छूट गए कि यार इतने सालों की मेहनत अब्बू की पूरी हो गई।
या
बस ये है कि अंदर से आग जगी मेरे अंदर कि मुझे भी करना है कुछ जी अब्बू के लिए कि इतना मेहनत कर रहे हैं।
एक्स्ट्रा मोटिवेशन मिल गया। या
हम लोग को तभी खुशी होती है सर कि जब अब्बू खुश होते हैं।
जी,
हाँ, बाकी तब उतना खुशी नहीं होती, चाहे मैं 100 मार लूँ 200 मार लूँ, नहीं जब अब्बू को खुश देखता हूँ ना मैं, तो हम लोग को सब दोनों भाइयों का ऐसा।
कभी कभी 100 मारने के बाद में भी अब्बू नाराज हुए कि आप गलत शॉट खेल के आउट हो गए?
जी सर होता है ना, मतलब जैसा कि अब उनको लगा कि थोड़ा एक आधा कभी कैच छूट गया या फिर कभी मैंने ख़राब शॉट खेला उस पर मैं आउट नहीं हुआ और उस टाइम पे उस चीज़ की ज़रूरत नहीं थी, तो बोलते हैं मुझे कि हाँ इस टाइम पे ख़राब शॉट था, अगर ये बॉल पे आउट हो जाता तो शायद।
हाँ। हाँ, वो पॉइंट आउट करना भी बहुत जरूरी है।
जी, क्योंकि सर सेंचुरी बनाया पर उसमें कभी कभी ऐसा होता है कि दिन होता है हम बना देते हैं, कभी कैसे छूटता है, पर उससे अब हम ये सोचेंगे हम सेंचुरी बना दिए हो गया खुशी बना।
यस यस। टीम का सोचना चाहिए या।
जी सर, अगर हम थोड़ा अंदर जाके झाँकेंगे शायद वो मेरी कैच पकड़ी जाती या फिर कुछ वो शॉट में जो लगा वो नहीं लगता तो कुछ अलग हो सकता था।
या करेक्ट।
तो उस चीज़ों पे ध्यान देने से ये होता है कि आदमी ज़मीन पे रहता है।
फिर से डाउन टू अर्थ हो जाता है।
जी और सर
या सरफू का टेस्ट डेब्यू तो आपने देखा और आपको शुभकामनाएं देते कि ऑल the best for कि आप भी वो सपना पूरा करने के लिए जो मेहनत कर रहे हो जल्दी से जल्द हासिल हो, IPL का हो या इंडिया टेस्ट कप का।
जी ji sir, ji sir, ji thank you sir, thank you so much.
All the best and thank you for talking. Thank you.